तो देखते हैं पर question number 4 में हमसे क्या पूछा गया है, find the energy possessed by an object of mass 10 kg when it is at a height of 6 meter above the ground, तो हमें यहाँ पर बतानी है, energy find out करके, और हमें यहाँ पर object का mass given है, और हमें यहाँ पर क्या given है, height given है, तो इसको यहाँ पर करते है, solve, तो हम यहाँ पर सबसे पहले given values लिख लेंगे, हमें यहाँ पर object का mass कितना दे रखा है, 10 kg दे रखा है, और जो height दे रखी है, वो हमें यहाँ पर कितनी दे रखी है, 6 meter दे रखी है, और जो यहाँ पर gravity लगेगी, वो हमारी यहाँ पर क्या लगेगी, 9.8 meter per second square की लगेगी, इस question में हमें यहाँ पर क्या करना है, potential energy find out करनी है, यहाँ पर जो object है, वो यहाँ पर क्या है, height पर है, तो माल लोग कि हम यहाँ पर क्या है, एक यहाँ पर कोई ball है, इसको हम यहाँ पर क्या ले गए, इसको roof पर ले गए, कहाँ पर ले गए, roof को ले गए, और उसकी height यहाँ पर कितनी है, roof की, 6 meter है, और जो object का mass है, वो hmenergy stored हो गई इसमें हम energy stored हो गई potential energy और जैसे हं हम यहां पे इसको release करेंगे तो इसमें kinetic energy कि क्या होगी motion में आएगी तो यहांपे क्या होगा kinetic energy आ जागी पर अभी हैं gentle energy इसले हम यहांपे क्या निकालेंगे इसमें potential energy निकालेंगे और potential energyşekkür बराबर होता है Guston के बराबर होता है serकर बराबर होता है वर्डन के तो मैं आपको बताऊंगा शरी अपको बता है यहां पर potential energy का फर्मला निकला कैसे दो सबसे पहले मैं आपको बता दिता हूं बराडन यहां पर था क्या मिस्ट्टन की होता है हमारा force into displacement क्या होता है वो due to gravity लग रहा है तो इसका यहाँ पर formula यहाँ पर क्या बन जाता था mg और displacement हमारे यहाँ पर high t होती थी तो mg h बन जाता था actually में formula क्या बन जाता था mg h और यहाँ पर जो word done होगा वो यहाँ पर क्या होगा potential energy के बराबर होगा क्योंकि जो energy store हो रही है वो यहाँ पर क्या हो रही है potential energy में हो रही है क्योंकि जो object ने यहाँ पर energy gain करी है वो यहाँ पर potential energy की form में करी है तो हम यहाँ पर क्या निकालेंगे potential energy निकालेंगे और potential energy का form लगी यहाँ पर क्या होगा पॉइंट हट जाएगा और 98 इंटू 6 तो simply multiply करना यहाँ पर 98 को 6 से 8 6 जा 48 4 करी गया और यहाँ पर 9 6 जा 54 और 4 यहाँ पर कितना हो जाएगा 58 हो जाएगा तो यहाँ पर हमारा answer कितना आ गया 588 Joule आ जाएगा क्योंकि potential energy और burden यहाँ पर और दोनों की unit यहाँ पर क्या होगी Joule होगी आपको यह वाला answer यहाँ पर समझ में आ गया होगा अब हम चलते हैं अपने next question की तरफ